आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स फ्रेंस अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो को पूरा ही सुने फ्रेंस जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज मेरे चैनल को भी सस्क्राइब कर ले फ्रेंस देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या टिप्स नमबर वन अगर पेट की कोई भी बीमारी हो तो घर में मसूर की दाल ज़्यादा खाया करें नमबर टू ज़्यादा नाने वाले इंसान के बालों के गिडने का प्रॉब्लम हो जाता है फ्रेंस जो ज़्यादा बाल धुलते हैं या फिर ज़्यादा नहाते हैं तो उनके बालों के गिन्रे की प्रोब्लम बन जाती है टिप्स नमबर 3 दिन के वक्त पानी ना इस्तिमाल करने से होट काले पड़ जाते हैं टिप्स नमबर 4 अगर आपको ठकावट महसुस होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खाले ये आपकी एनरजी को बढ़ाएगा टिप्स नमबर 5 रात और दोपेर के खाने के बाद एक कली लहसुन की खालो बजन तेजी से कम हो जाएगा टिप्स नमबर 6 एक सांस में कभी भी पानी नहीं पीना चाहिएगा इससे सीने में दर्द पैदा हो सकता है टिप्स नमबर 7 अगर आप अपना बजन बढ़ाना चाहते हैं तो आलू उबाल कर खाएगा इससे आपका बजन बहुत जल्दी से बढ़ जाएगा टिप्स नमबर 8 हाथ पाउं काले रंगे हों तो उटनी का दूद लगाओ सफेद हो जाएगे प्रेंच जिनके हाथ या पैर बहुत जादा काले होते हैं तो आप उटनी का दूद जरूर लगाए इससे आपके हाथ पैर साफ सुत्रे हो जाएगे टिप्स नमबर 9 सुबह के समय भीगे हुए चने खाने से बजन तेजी से बढ़ता है साथ ही मसल्स भी मजबूत होते हैं तो प्रेंच सुबह भीगे हुए चने खाने से आपका बजन तेजी से बढ़ता है और आपके मसल्स भी बहुत मजबूत होते हैं टिप्स नमबर 10 अक्षर्क रसोई में साबधानी से काम करने पर हाथ पाउं जल जाए तो जैतुन का तेल लगाने से आराम मिलता है टिप्स नमबर 11 बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए नारियल के तेल में आमला पाउडर मिलाकर बालों की जड़ में मसाज करने से बालों की लंबाई दोगनी तेजी से बढ़ती है टिप्स नमबर 12 जो रोजाना सुभा के वक्त एक टमाटर खा लेते हैं उनके बाल कभी शपेद नहीं होते हैं रोजाना सुभा के टाइम एक टमाटर का सेवन कीजिए आपके बाल कभी भी शपेद नहीं होंगे टिप्स 18 आदे शर के दर्द में अंगूर का जूस ज्यादा से ज्यादा इस्तिमाल करो दर्द कम हो जाएगा जिनके आदे शर में दर्द की शिकायत है वो अंगूर का जूस ज्यादा से ज्यादा इस्तिमाल करें उनकों जो दर्द की शिकायत है वो कम हो जाएगी टिप्स नमर 14 एक चमस दालचीनी का कुल उपयोग दिन भर में किसी भी रूप में करने से निरोगी रहेंगे आप दालचीनी का इस्तिमाल किसी भी रूप में किजिए आप चाय के रूप में लीजिए आप किसी भी तरह से लीजिए इससे आप काफी निरोगी रहेंगे टिप्स नमबर 15 इस्तियों के मासिक धरम की खरावी में पुदिने की पत्ती की चाय बनाकर पीने से लाफ मिलता है नमबर 16 बुखार कम नहीं हो रहा है तो फोरन चावल का उबला हुआ पानी पीलो फायदा होगा नमबर 17 अधरक वाला पानी पीने से बदन में जमा हुआ खून हरकत करने लगता है नमबर 18 लैसुन की कली कटी हुई हो या सावुद इने फिरिज में नहीं रखना चाहिए लैसुन नरम होकर अंकुरित होने लगता है इसका स्वाद कम हो जाता है और जो लैसुन का लावकारी गुण होता है वे खतम होने लगता है यदि आपको यह टिप्स अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें फ्रेंज वीडियो को पूरा ही वाज करें तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या हो सकता है कोई भी एक टिप्स आपके काम की हो जो आपके बहुत काम आए और वो आपसे मिस ना हो इसलिए वीडियो को पूरा ही वाज करें टिप्स नमबर 19 फ्रिज में ब्रेड को रखने से बचाना चाहिए खुले में सामाने तापमान में रखने से ब्रेड अधिक समय तक चल जाती है लेकिन फ्रिज में इसके जल्दी खराब होने का खत्रा रहता है टिप्स नमबर 20 अगर केला खाने से आपको कबज की प्रोबलम होती है तो केला खाते समय उस पर थोड़ा सा काला नमक डालने से इससे कबज की समस्या नहीं होगी नमबर 21 जब छीक आने लगे तो शर को जुका लो या आदास अच्छी हो जाएगी नमबर 22 जिन ओड़तों की तचार रूखी और खुस्क होती है उन्हें नासपाती का शेवन करना चाहिए नमबर 23 ज़्यादा चीनी वाली चाय पीने वाले रोग जल्दी ही मोटापे का सिकार हो जाते है तो फ्रेंस हमें ज़्यादा चीनी वाली चाय नहीं पीनी चाहिए इससे हमें मोटापा बढ़ जाता है टिप्स नमबर 24 आम का सेवन करने के बाद कभी भी हरी मिर्ज का सेवन नहीं करना चाहिए टिप्स नमबर 25 ज़्यादा चावल खाने से डायविटीज की समस्चा होती है समस्चा होने लगती है फ्रेंस ज़्यादा चावल खाने से आपको डायविटीज की समस्चा होने लगती है टिप्स नमबर 26 दही के उपर वाला पानी लीवर को साफ करता है दिन में एक गलास पाँजरुर पीए नमर 27 कोई भी खटी चीज खाने के बाद पानी पीने से पेट में आ जाती है कोई भी हम खटी चीज़ खा रहे है और उसके उपर आप पानी पीलेंगे तो आपके पेट में शूजण आ जाएगी इसलिए हम firm कोई भी कठी दही का सेवन जरूर करें इससे urine infection नहीं होता है नमर ठाटी सोंक और चीनी रात को सोने से पहले खा लेने से आंखों की रोशनी तेज हो जाती है फ्रेंच जब भी आप सो रहे हैं या तो आप सोंक और चीनी रात को खा लेंगे तो आपकी आँखों में काफी आराम मिलेगा आ सोंक या फिर साथ में मतलब मिस्री का भी सेवन कर सकते हैं टेप्स नमर ठाटी वन तीन लीटर पानी रोजाना पी लेने से कोई भी बीमारी नहीं होती है सुप्रेंच हमें पानी की जो मात्रा है वो हमें हर रोज बढ़ा लेनी चाहिए हमें तीन लीटर कम से कम या चार ल बीमारी है उन्हें कच्चे करेले का शेवन करना चाहिए बहुत ही फायदेबंद होता है प्रेंच इनको सुगर की बीमारी है उनको कच्चे करेले का शेवन करना चाहिए यह बहुत ही फायदेबंद होता है सुगर के मरीजों के लिए टिप्स नमर ठाटी फॉर एक छल्डि से हिए खुपर बढ़ाप बिल्कुल भी नहीं आईगा जल्दी से नहीं आएगा को जल्डि से नहीं आएगा अज आज आपको ये 35 कोंग केचिन औन हैल्थ से रिलेटिभ विटीप्स आपको कैसी लगी जरूर से बताएगा टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और वीडियो बहुत जाद अच्छी लगी तो इसे फैमली और फ्रेंच में शेयर भी करना ना भूलेगा आज की वीडियोस मेरी यहीं तक की थी थैंक्स वर वाचिंग माई वीडियो